नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखेंगे 24 नंबर क्वेश्चन, धुआं धुआं करने वाले हैं भाई, हिस्ट्री को धुआं धुआं करने वाले हैं। BA 2nd Semester का हिस्ट्री का लेक्चर नंबर रहने वाला है 24 और आज का तो रहने वाला है भी औरंगजेब से संबंधित क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाला है। आपको पता है हम बिल्कुल सीक्वेंस बाय चल रहे हैं। गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोधी सबको हमने सीक्वेंस बाय देखा। उसके बाद पानीपत का युद्ध 1526 में होता है, जिसमें नींव पड़ती है मुगल साम्राज्य की, कौन डालता है? बाबर डालता है। ये सब कुछ हमने सीक्वेंस बाय देख रखा है और हम पहुंच चुके हैं कहां पर? पहुंच चुके हैं भाई औरंगजेब पर। और औरंगजेब का पिता हमने इससे पहले देखा था, कौन? शाहजहां। कौन? शाहजहां। शाहजहां को हमने पढ़ रखा है, बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़ा था। वहां से क्वेश्चन 100% आपको मिलेंगे, वो आपको पढ़ ही लेना है, ठीक है। तो आपको प्लेलिस्ट में सारे के सारे वीडियो मिल जाएंगी। तो आज का जो रहने वाला है वो रहने वाला है 24 क्वेश्चन। 24 क्वेश्चन क्या कहता है भाई, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। औरंगजेब की धार्मिक नीति और इसके परिणामों की व्याख्या कीजिए। दो प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में देखा गया है कि औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति या उसके परिणामों की व्याख्या कीजिए। दो प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखा गया है, दोनों में से किसी प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। तो बात करते हैं, यूनिट नंबर 5 हमारी स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। और बात करते हैं, इसको हम सबसे पहले क्या डालते हैं, सबसे पहले उत्तर डालते हैं। उत्तर में हम क्या बनाते हैं, एक बॉक्स बनाते हैं जिसमें औरंगजेब के बारे में जितना भी हमें पता है वो यहाँ पर हम लिख देते हैं। और ऊपर हम क्या लिखते हैं, मुगल साम्राज्य जितने भी आपके यहाँ पर बादशाह रहे हैं उन सभी की यहाँ पर सीक्वेंस में आपको लिखना पड़ता है, जो कि आपको एग्जाम में से भी बॉक्स देखकर और आपकी थ्योरी देखकर अच्छे नंबर दे सके, ठीक है। औरों से बेहतर आप लिखोगे तभी ही आपको औरों से बेहतर नंबर मिल पाएंगे। तो बात करते हैं उसके बाद यहाँ से थ्योरी वाइज हमारी स्टार्ट होने की मिल जाती है। तो थ्योरी वाइज क्या दे रखी है, सबसे पहले थ्योरी में हम चित्र क्या डालते हैं, हम डालते हैं औरंगजेब का चरित्र चित्रण। क्या डालते हैं, औरंगजेब का चरित्र चित्रण। ध्यान रखना, औरंगजेब का चरित्र चित्रण डालते हैं। उसके बाद ये हमारी हेडिंग पड़ जाती है। अब हम उसके बाद उसका चरित्र चित्रण लिखना स्टार्ट करते हैं। तो औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी में उज्जैन के निकट दोहट नामक स्थान पर हुआ था। ध्यान रखना कहां पर हुआ था, उज्जैन के निकट हुआ था और दोहन नामक स्थान पर हुआ था। प्रारंभ में उसकी शिक्षा का प्रबंध नहीं हो सका, प्रारंभ में नहीं पढ़ सका, क्योंकि अपने पिता, जो उसका पिता था शाहजहां, जो उसका पिता था शाहजहां, उसके विद्रोह के कारण औरंगजेब और उसका भाई कौन था, दारा। कौन था, दारा था। कौन था, उसका बड़ा भाई दारा था। ध्यान रखना, औरंगजेब का बड़ा भाई का नाम क्या था, दारा था। इन दोनों को नूर जहां के साथ, किसके, नूर जहां के साथ कहां जाना पड़ा, पंद्रह, सोलह छब्बीस ईस्वी में बंधन रहना पड़ा। कहां पर बंधन रहना पड़ा था। बाद में शाहजहां द्वारा अपने पिता के से क्षमा मांगने पर इन्हें मुक्त किया गया था। इन्हें बंदी बना लिया था किसने, शाहजहां ने। खुद अपने बेटों को बंदी किसने बना लिया था, शाहजहां ने बना लिया था और नूर जहां ने बना लिया था।
ध्यान रखना, ध्यान रखना, शाहजहां की एक बेटी भी थी जो कौन थी? जहां आरा थे, जिसके साथ शाहजहां के नाजायज संबंध थे। क्या थे? नाजायज संबंध थे। बात करते हैं, तत्पश्चात औरंगजेब की शिक्षा की व्यवस्था की गई। शीघ्र ही उसने अरबी, फारसी, तुर्की, हिंदी आदि विषयों की अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया। जो औरंगजेब था उसने बहुत सारी, देखो यहाँ पर अरबी, फारसी, तुर्की, हिंदी आदि विषयों के अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया। औरंगजेब एक कट्टर सुन्नी मुसलमान था। कैसा था? एक कट्टर सुन्नी मुसलमान हुआ करता था। उसे हिंदुओं की उन्नति सहन नहीं थी। इसका राजस्व सिद्धांत इस्लाम के सिद्धांत पर आधारित था। उसने इस्लाम को राजधर्म घोषित किया। औरंगजेब के विचार में भारत, ध्यान क्या कहते हैं, औरंगजेब के विचार में जो भारत था वो कहन था काफिरों का देश था। कैस, किसका था देश था? काफिरों या फिर दार उल हर्स भी इसे कहते हैं। काफिरों को दार उल हर्स भी कहा जाता है। औरंगजेब के विचार में भारत दार उल हर्स काफिरों का देश था। वह इसे इस्लाम के देश में बदलना चाहता था और यही का यही उसका उद्देश्य था। उसने धार्मिक नीति संबंधी सिद्धांत निम्न प्रकार से हो जाते हैं, यहां पर आपको देखने को मिले। पहला जो उसका सिद्धांत हो जाता है वह होता है, वह अपने को ईश्वर का अवतार मानता था कि भैया औरंगजेब कौन था, ईश्वर का अवतार मानता है अपने आप को, और अपने धार्मिक सिद्धांतों में औरंगजेब धार्मिक कट्टरता का पक्षपाती था। और तीसरा हो जाता है वह राजसत्ता को प्रजा की भलाई व रक्षा के लिए मानता था। चौथा हो जाता है वह राजनीति में भी धार्मिक सिद्धांतों को लागू करना चाहता था। और पांचवा हो जाता है कि उसमें धार्मिक सहिष्णुता का अभाव और हिंदुओं के प्रति घृणा करता था। और छठा हो जाता है वह मूर्ति पूजा को पाप मानता था। सातवां हो जाता है हिंदुओं का ही नहीं, जो सिया वगैरह होते हैं ना, सिया सुन्नी, दो भागों में डिवाइड हुआ था, आपको पता है। जब मोहम्मद साहब जो आए थे, ठीक है, मोहम्मद साहब जब मर गए थे उसके बाद दो भागों में डिवाइड होता है। एक बनता है सिया, क्या बनता है? एक बनता है सिया और एक बनता है सुन्नी। कौन? एक बनता है सुन्नी। सिया सिर्फ किसमें आते हैं? अल्लाह में विश्वास रखते हैं, और ये अली वलियों में विश्वास रखते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं जो हमारे सियाओं का भी वह कट्टर शत्रु था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो सिया सुन्नी जो थे वो दो भागों में डिवाइड क्यों होते हैं, क्यों होते हैं, हम्म? क्यों होते हैं भाई? आपको पता है मोहम्मद साहब था, कौन? मोहम्मद साहब थे, सॉरी मोहम्मद, आ, मैं भी क्या लिख रहा हूं यहां पर, मोहम्मद साहब जो हो जाते हैं, ठीक है, मोहम्मद साहब जो आते हैं, इनकी एक बेटी होती है, कौन? एक बेटी होती है, बेटी से विवाह किसका होता है? अली का होता है। कौन? अली का होता है। अली इसके क्या होते हैं? दामाद होते हैं ना। अली कौन होते हैं? दामाद होते हैं। मोहम्मद साहब के मरने के बाद कुछ लोग तो मोहम्मद साहब को मानने लगते हैं, कुछ लोग तो मोहम्मद साहब को मान लेते हैं, और जो अली होता है, अली कहता है ये कैसे हैं? ढोंगी हैं। ये कैसे हैं? ढोंगी हैं। और अली अपने आप में मतलब एक आ, कहता एक अपने आप में क्या करता है कि जो मोहम्मद साहब हैं वो खुद कोई अल्लाह या भगवान नहीं है। क्या अल्लाह और भगवान नहीं है, एक दूत के समान है। ठीक है, हमें किसे मानना चाहिए? इन्हें एक शिष्य, इसे इन्हें एक गुरु के रूप में मानना चाहिए। हमें मानना चाहिए अल्लाह के लिए। किसे? अल्लाह के लिए हमें यहां पर मानना चाहिए। तो उसी प्रकार से जो सिया होते हैं, जो सिया होते हैं वो किसे मानने लगते हैं? अल्लाह को मानते हैं सिर्फ। और जो मोहम्मद जो बाकी होते हैं, ठीक है, बाकी सुन्नी वगैरह होते हैं, वो किसे मानते हैं? मोहम्मद साहब को मानते हैं। क्या? अपना भगवान। ठीक है, एक प्रकार से बड़ा किसे मानते हैं? मोहम्मद साहब को मानते हैं। मगर जो सिया लोग हैं वो किसे मानते हैं? अल्लाह को मानते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आपकी बुक में दे रखा है, लूसेंट में आप देखोगे तब। तो बात करते हैं औरंगजेब द्वारा धार्मिक नीति संबंधी कार्य, हिंदुओं के अधिकार का अपहरण। औरंगजेब ने क्या किया था? हिंदुओं के अधिकारों का इसने अपहरण किया था। आपको पता है औरंगजेब ने हिंदुओं के त्योहारों पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसका उद्देश्य था कि दिवाली के अवसर पर बाजारों में प्रकाशन, जो प्रकाश होता है दिवाली में बाजारों में ना किया जाए, होली पर किसी का ईंधन छीन कर एवं चुराकर होली में ना डाला जाए। उसने हिंदुओं की पाठशालाओं को नष्ट करने का आदेश जारी कर दिया, जिससे हिंदुओं की शिक्षा से वंचित रहना पड़ा। इसके इन कार्यों से संपर्क समस्त हिंदू जाति जो थी वो विरुद्ध हो गई थी। किसके? औरंगजेब के। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो होने होने वाला है अपना वो हो जाता है कौन सा, वो बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाता है वो हो जाता है जजिया कर। कौन सा हो जाता है भाई? वो देखने को मिलता है अपना जजिया कर। ठीक है, आपको पता है औरंगजेब आदे औरंगजेब जो था, औरंगजेब ने आदेश दिया था कौन सा, कि काफिरों से अधिक से अधिक कर वसूल किया जाए। हिंदुओं को यह क्या कहता था? काफिर कहता था कि काफिरों से अधिक से अधिक कर वसूला जाए और उनको केवल पेट भर अनाज मिले। अकबर द्वारा जो पंद्रह में, कब? पंद्रह में जो जजिया कर था, अकबर ने पंद्रह में जजिया कर को समाप्त कर दिया था। अब यहां पर औरंगजेब क्या करता है, इसे स्टार्ट करता है। अकबर ने पंद्रह ईस्वी में हिंदुओं को जजिया कर से मुक्त कर दिया, परंतु औरंगजेब ने सोलह में पुनः हिंदुओं पर जजिया कर लगा दिया। दोबारा कौन लगाता है हिंदुओं पर जजिया कर? तो वह लगाता है औरंगज़ेब। लगा दिया, इससे उसके खजाने की आय में वृद्धि हो गई। वास्तव में औरंगज़ेब के इस प्रकार के कर लगाने का उद्देश्य हिंदुओं को परेशान करना था, जिससे वे तंग आकर मुसलमान बन जाएँ और उसने संबंधी अधिकारियों को आदेश जारी कर रखा था कि वे जजिया कर को सख्ती से वसूल करें। तीसरा जो हो जाता है वो हो जाता है हिंदुओं के मंदिरों का विध्वंस। हिंदुओं के मंदिरों को इसने तुड़वाया था। उसने हिंदुओं के मंदिरों को नष्ट करने का आदेश जारी कर रखा था। उसका कठोर आदेश था कि प्राचीन मंदिरों को छोड़कर अन्य किसी मंदिर का निर्माण ना कर दिया जाए और साथ ही कुछ समय बाद उसने यह भी आदेश कर दिया कि फरमान जारी कर दिया कि काफिरों की पाठशाला मंदिरों को बलपूर्वक ध्वंस कर दिया जाए, मूर्ति पूजा और उससे संबंधित शिक्षा का प्रसार पूर्णतया बंद कर दिया जाए। अपनी धार्मिक कट्टरता के कारण ही उसने प्रसिद्ध सोमनाथ, विश्वनाथ और केशवनाथ, केशवराय, ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज है कि सोमनाथ मंदिर को किसने तोड़वाया था, तो वह हो जाता है कौन? औरंगज़ेब। कौन आता है? औरंगज़ेब हो जाता है। विश्वनाथ मंदिर को किसने तोड़वाया था, तो वह हो जाता है औरंगज़ेब। केशव राय के मंदिर को किसने तोड़वाया था, तो वह हो जाता है औरंगज़ेब। और बाकी हैं मगर हमें तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, सोमनाथ, विश्वनाथ और केशवनाथ। आदि मंदिरों को नष्ट कर दिया था। उसकी धार्मिक कट्टरता में, धार्मिक कट्टरता के विषय में जो लेन पूल हैं उन्होंने कहा है, लिखा है कि उसने हिंदुओं को तंग किया और उसके मंदिरों को तोड़ा और उनके मंदिरों को तोड़ा। बात करते हैं जो चौथी हेडिंग आती है, सरकारी नौकरियों में पक्षपात। सरकारी नौकरियों में भी पक्षपात करता है। औरंगज़ेब ने हिंदू नौकरियों को, शाही नौकरी जो थी, हिंदुओं पर जो शाही नौकरी थी उनको अलग कर उन्हें स्था, उनके स्थान पर मुसलमानों को नियुक्त कर दिया और उसने आदेश दिया कि हिंदुओं को उच्च पद पर नियुक्त ना किया जाए। इससे पूर्ण अपनी निपुणता के कारण राजस्व और लेखा संबंधी कार्य को हिंदू करते थे। इन विभागों में मुसलमान पर्याप्त संख्या में ना मिलने के कारण कुछ समय तक हिंदुओं को उसने अपने पदों पर बने रहने दिया, परंतु सर्वोच्च पद पर मुसलमानों को ही नियुक्त किया था। बात करते हैं पांचवी हेडिंग जो हो जाती है वो हो जाती है बलपूर्वक धर्म परिवर्तन। ध्यान रखना, पांचवी जो हेडिंग आपको देखने को मिलेगी वो मिलेगी बलपूर्वक धर्म परिवर्तन। यहां पर देखने को मिलता है कि औरंगज़ेब ने बलपूर्वक मुसलमान बनाने की योजना बनाई तथा उन लोगों को विशेष प्रोत्साहन दिया। उन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। उसने घोषणा की थी कि जो हिंदू मुसलमान धर्म स्वीकार करेंगे उनके वेतन पुरस्कार भी मिलेंगे, सरकारी नौकरी भी प्रदान की जाएगी। हिंदू कैदियों को मुसलमान बनाकर, सॉरी, अगर हिंदू कैदी जो है वो मुसलमान बनेंगे तो जाने पर बाद में कारागार से मुक्त उन्हें कर दिया जाएगा।
अब यहाँ पर देखने को मिलती है औरंगजेब की धार्मिक नीति के परिणाम। जो औरंगजेब ने हिंदुओं तथा मुसलमानों के तौर धार्मिक जो राजनीति की थी, तो धार्मिक नीति बनाई थी, उसके परिणाम आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पर। उसकी धार्मिक नीति के कारण भारत की विभिन्न जातियों को उसके विरुद्ध विद्रोह का झंडा खड़ा करने के लिए प्रेरित किया। उसकी कदम, उसकी दमन नीति में निम्नलिखित परिणाम देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। पहला देखने को मिलता है जाटों का विद्रोह। सबसे पहले कौन इस पर आक्रमण करते हैं? जाट करते हैं। कौन करते हैं? जाट करते हैं। हिंदू विरोध, हिंदू विरोधी नीति के कारण जाटों में सर्वप्रथम विद्रोह किया। मथुरा के फौजदार अब्दुल नबी की दमनात्मक नीति से क्रुद्ध, क्रुद्ध होकर वहां के किसानों ने गोकुल नामक जाट के अगुवाई में, कौन थे? गोकुल नामक, ध्यान रखना उनका नाम बहुत बहुत ही इंपोर्टेंट आता है, वह हो जाता है गोकुल। गोकुल नामक जाट हो जाते हैं, उनकी अनुवाई में विद्रोह कर दिया। गोकुल के समर्थन की संख्या और बढ़ती हुई अराजकता को देखकर औरंगजेब ने सेना को भेजकर गोकुल के टुकड़े टुकड़े करवा दिए और उसके परिवार को बलपूर्वक मुसलमान बना दिया। इसके बाद जाटों का नेतृत्व पहले राजा राम ने और बाद में उसके बाद उसके भतीजे तो कौन थे? चूड़ामल। कौन थे? चूड़ामल। पहले बात करते हैं गोकुल का जो नेतृत्व किया था वो किया था राजा राम ने, और उसके बाद जो आ, कह सकते हैं जाटों का जो प्रतिनिधित्व किया था वो जाते हैं उनके भतीजे चूड़ामन ने संभाला, जिससे एक शक्तिशाली सेना तैयार करके वर्तमान भरतपुर के निकट जाट राजा की स्थापना की, जिसका सूरजमल जाट के नाम से प्रसिद्ध हुआ। आपको पता है जो चूड़ामल होता है, चूड़ामल ध्यान रखना, चूड़ामल जो होता है भरतपुर राजस्थान में जो स्थित है वर्तमान में, वहां के राजा बनते हैं, जाटों के राजा बनते हैं, जिनका नाम होता है मूल नाम चूड़ामल, और इनका वर्तमान सॉरी जो इनकी प्रसिद्धि मिली थी वो हो जाते हैं सूरजमल जाट के नाम से ये प्रसिद्ध होते हैं। प्रसिद्धि राजा हुआ। जाटों का उत्थान मुगल साम्राज्य के पतन का एक मुख्य कारण बना। तो ध्यान रखना, चूड़ामल को ही क्या कहते हैं? सूरजमल कहते हैं। आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होता है। कहाँ का शासक बना था? भरतपुर, जो राजस्थान में वर्तमान में पड़ता है, वहां का हुआ था। जाटों का शासक था। कौन था? जाटों की राज्य की स्थापना हुई थी। कह सकते हैं जाटों का ये राजा हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हो जाता है कि आ, जो संता क्या सतनामियों का विद्रोह, किसका? सतनामियों का विद्रोह, ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है सतनामियों। दूसरा विद्रोह नारनौल और मेवात के सतनामियों का था। इन्हें कई तरह के जादू टोनों का ज्ञान था और इन पर गोलियों का भी असर नहीं हुआ करता था। एक सनातनी किसान के मारे जाने के माने जाने पर सन, आ, जो आ, सतनामी हैं क्रुद्ध हो गए और उन्हें विद्रोह कर दिया। सतनामियों ने जो नारनौल हो जाता है, है ना, जो नारनौल हो जाता है, शहर को बुरी तरह लूटा और उस पर अपना अधिकार जमा लिया। परिस्थितियों को देखकर औरंगजेब ने एक तोपखाने के साथ दर जो हमारे वो आते हैं रदनदार रदनदाज खां के नेतृत्व में एक सेना भेजी। बहुत से सतनामी मारे गए और भागने के लिए बाध्य हुए। आगे बढ़ते हैं, तीसरा तो विद्रोह देखने को मिलता है सिखों का विद्रोह, वेरी इंपॉर्टेंट है यहां से। धार्मिक नीति के कारण सिख धर्म के एक सैनिक संप्रदाय खालसा के रूप में संगठित होना पड़ा। यहां पर खालसा पंथ की नींव पड़ती है, ये आप यहां पर देख सकते हो। औरंगजेब द्वारा गुरुद्वारे को नष्ट करने और मस्जिदों को, मस्जिदों की शहर सॉरी और मस्जिदों को शहर से निष्कासित करने, यहां पर कुछ गलती है। औरंगजेब द्वारा गुरुद्वारों को नष्ट करने और मंदिरों को और मंदिरों को शहर से निष्कासित करने का आज्ञाओं को गुरु तेग बहादुर ने विरोध किया। किसका? गुरु, यहां पर मस्जिद तो नहीं होंगी, मंदिरों होंगी, यहां पर मंदिरों, ठीक है। आज्ञा आज्ञाओं का गुरु तेग बहादुर ने, किसने? गुरु तेग बहादुर ने विरोध किया, जिस पर उसे पकड़ लिया गया और उसकी हत्या कर दी गई। क्वेश्चन बनेगा यहां से, गुरु तेग बहादुर जो होते हैं, गुरु तेग बहादुर जो होते हैं, उनकी हत्या किसने करवाई थी? तो करवाई थी किसने? औरंगजेब ने। किसने करवाई थी भाई? औरंगजेब ने करवाई थी। ये क्वेश्चन आपके बार बार कंप्लीट एग्जाम में पूछे आते हैं। गुरु गोविंद सिंह ने अपने पिता की हत्या का बदला, जो गुरु तेज बहादुर थे उनका बेटा हुआ करता था गुरु गोविंद सिंह। कौन? गुरु गोविंद सिंह हुआ करता था। उसने अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए सिखों को संगठित किया और खालसा नामक, खालसा पंथ से कहते हैं, खालसा नामक संप्रदाय की स्थापना की। मुसलमानों से कई बार संघर्ष हुए, जिसमें कई बार शाही सेनाओं को पराजित भी किया गया। 1708 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो बंदा तेज बहादुर होता है, सॉरी है ना, यहीं पर मृत्यु के बाद मुगलों के संघर्ष की बीड़ा बंदा बहादुर, सॉरी बंदा बहादुर होता है, सिर्फ कौन होता है? बंदा बहादुर, है ना। कौन थे? बात करते हैं गुरु गोविंद सिंह के मरने के बाद जो कार्यभार संभालता है खालसा पंथ का, वो संभालता है कौन? बंदा बहादुर। कौन संभालता है? बंदा बहादुर संभालता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है ये, ठीक है। कौन संभालता है? ये संभालता है बंदा बहादुर। जब दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसका शिष्य आता है बंदा बहादुर, जो सिखों का एक कह सकते हैं खालसा पंथ को संभालने वाला होता है, क्योंकि सारे सिक्कों को तो पढ़ लेता है आदमी, मगर लास्ट में छोड़ देता है। तो ध्यान रखना बंगा बंदा बहादुर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो आता है वो आ जाता है बुंदेला विद्रोह। कौन? बुंदेला विद्रोह। बुंदेला छापामार रणनीति के लिए निपुण थे। औरंगजेब की दमनात्मक नीति के विरुद्ध विद्रोह किया पहले बुंदेला नेता चंपत राय ने, और उसके बाद बाद उसके वीर पुत्र छत्रसाल ने मुगलों को विरोध किया। वह अपनी वीरता और साहस में मालवा में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना करने में सफल हुआ और अंतः बुंदेलखंड में मुगल शासन की उखाड़ फेंकने में भी सफल हुआ था। किसके? बुंदेलखंड से मुगल शासक को उखाड़ फेंकने में इन्हें सफलता हासिल हुई थी। आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार औरंगजेब की धार्मिक नीति के परिणाम स्वरूप न केवल स्वयं उसके लिए वरन मुगल साम्राज्य के लिए घातक सिद्ध हुई। डॉक्टर एस आर शर्मा के अनुसार हिंदुओं का दमन और औरंगजेब के शासनकाल की सबसे बड़ा स्थायी तत्व था। यदि उसने ऐसी नीति को अपना, ऐसी नीति ना अपनाई होती तो उसका शासन सर्वाधिक दुर्भाग्यपूर्ण होने के स्थान पर सर्वाधिक कैसा होता? गौरवशाली होता। अगर ऐसी नीति नहीं अपनाई होती तो वह दुर्भाग्यपूर्ण होने के स्थान पर कैसा होता? गौरवशाली होता। तो यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन है वो समाप्त हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन जो है वो समाप्त हो जाता है। अगर किसी को नोट्स चाहिए, अगर किसी को नोट्स चाहिए तो कहां से डाउनलोड करेगा? हमारी साइट W W W paper hacker dot in. नीचे जो पट्टी आपको चलती हुई दिख रही है, यहाँ पर जो भी कोई आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं बिल्कुल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे ऐप्स। और अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको परचेज करना पड़ सकता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।